तो वाटर एनीमा इसके बारे में, क्योंकि कई सारे लोगों को हम ये भी देखते हैं कि वो वाटर एनीमा ले ले के उल्टा Acidity अपनी बढ़ा लेते हैं और कई बार फिर सूख के उनकी शरीर मतलब एकदम वात इतना बढ़ा लेते हैं पेट साफ करने के चक्कर में कि एकदम सूखा पतला सा शरीर होता है। तो आयुर्वेद का बस्ती मतलब तेल और काढ़े वाला बस्ती बोला है, ना कि वाटर एनीमा का। इसी से जुड़ा सर फिर एक और सवाल उठता है, ठीक है तीन पंचकर्म तो समझ में आते हैं कि आपने बोला वात पित्त कफ के Acidity होती है, उसके लिए अलग अलग तीन टाइप के पंचकर्म करा लो। अभी इसमें रक्त मोक्षण कहाँ से आ गया?
रक्तमोक्षण भी कई ग्रंथकारों ने बताया है। उन्होंने कहा है कि अगर अम्लपित्त बहुत दिनों तक रहा और अगर ठीक नहीं हुआ तो आप लास्ट में रक्तमोक्षण भी कर सकते हो। तो रक्तमोक्षण से क्या होता है, शरीर में फैली हुई उष्णता या हीट निकालने का एक अच्छा और सही तरीका है। और उसमें क्या होता है कि अम्लपित्त की वजह से अगर रक्त बिगड़ के, रक्त खराब होके अगर कोई स्किन के डिसीजेस हो गए, जैसे कि सोरियासिस है, फोड़ो फुन फोड़े और फुंसियाँ आना है, या फिर शरीर पे वो चकत्ते आना जिसे हम शीतपित्त कहते हैं, ऐसे वाली अगर बीमारियाँ अम्लपित्त के कारण निर्माण हो गई शरीर में तो आपको ज़रूर रक्तमोक्षण करना होता है। और उसमें भी पहले घी पीते हैं दो दिन और फिर वो खून निकालते हैं। देखिए, शरीर से कुछ भी चीज़ अगर निकालनी है ना तो इतनी आसान बात नहीं है। घी क्यों क्यों पिलाते हैं?
मेरा भी वही सवाल।
हाँ, तो घी पिलाते इसलिए है कि वो शरीर को सॉफ्ट करे, पहले मृदु करे शरीर को, शरीर को मृदु करे, सॉफ्ट करे, तेल तेल ऊपर से लगाए, घी पिए, पथ्य का पालन करे, तो क्या होता है शरीर, ऐसे बताया गया, वो एक अलग बात और हो गई, थोड़ा समय ज़्यादा जाएगा, लेकिन दोष जो है ना वो चिपके हुए रहते, शरीर में चिपके हुए रहते। अगर उसको निकालना है, जैसे हम मशीन में ऑयल डालते तो कचरा निकलता है, वैसे आप जब जब स्नेहपान यानी स्नेह यानी घी पीते हो और बाद में सेक कराते हो तो क्या होता है, शरीर में चिपकी हुई जो दोष है वो चिपके हुए दोष शरीर से निकल बाहर आते हैं, चैनल में आ जाते हैं, सिस्टम्स में आ जाते हैं, और वो छठे सातवें दिन पेट में आ जाते हैं, और पेट में आ गए तो उनको निकालना एकदम सही हो जाता है। तो इस तरह का आयुर्वेद का सोचे सोचे कि आप उसे निकालना चाहते हो तो शरीर को पहले सॉफ्ट बनाओ, मृदु बनाओ।
ये एक कमाल की चीज़ बताई सर ने कि सपोज कि आपको यहाँ पे Acidity हो हो कि अगर चर्म रोग हो गई है, खुजली या दर्द हो रहा है, तो आयुर्वेदा में औषधि या घी पान इसलिए है कि उन दोषों को खींच के पेट में लाओ और फिर उसको जो भी सही तरीका है वमन विरेचन वहाँ से निकाल देना। सर वमन विरेचन या पंचकर्म की बात करें तो कुछ और भी पेशेंट हमें देखने मिलते हैं जिनको Acidity के साथ और भी कई तकलीफ होती है, जैसे अल्सर होता है, जी आर डी होता है, तब उस टाइम पे क्या करें?
उस टाइम आप वैद्य की सलाह लें।
अच्छे तज्ञ वैद्य के पास जाओ, क्योंकि ये बहुत गंभीर बीमारी है। अल्सर कोई सादी सादी चीज़ नहीं है, बिल्कुल नहीं है। आपको सही सलाह की ज़रूरत है।
तो ये कई बार, क्योंकि ये सवाल सर इसलिए आया, कई बार लोग खुद से प्री डिसाइडेड आते हैं कि ठीक है Acidity में वमन, हमें केवल वमन ही कराना है।
अब नहीं, वह बता बता चुका हूँ पहले भी कि रुग्ण कोई डिसीजन नहीं ले सकता, रुग्ण कोई भी डिसीजन नहीं ले सकता। ये डिसीजन वैद्य ही लेते हैं। और रुग्ण कहे कि मुझे वमन कराना है, भाई पेट में अल्सर है तो वमन नहीं कर सकते हम, उसकी हम जांच करवाएंगे, उसके कोई प्री प्रोसीजर्स करवाएंगे, कोई दवाई देंगे। बाद में अगर आपको हमें लगा कि आप वमन के लिए फिट हो तो वमन देंगे। ऐसे आप कहें और हम करें, ऐसी वाली बात ये नहीं है, क्योंकि क्लिनिक दवाखाना दुकान नहीं है। आप जाए चाहे जाके मांगो और वो करा दो। जैसे आप कहीं ब्यूटी पार्लर में जाओ और वहाँ कहा कहो कि मुझे इस तरह की हेयर स्टाइल करनी है, करवा लो आप। लेकिन अगर आप आयुर्वेद के दवाखाने में आए और कहे हमें कि हमें ये कराना है, तो भाई माफ़ कीजिए हमें, हम आपको पहले जांचेंगे और हमें जो सही लगेगा वही हम करेंगे।
तो पंचकर्म, क्योंकि पंचकर्म से जुड़ी बहुत सारी भ्रांतियां लोगों में हैं और ऐसी भी है कि पंचकर्म शॉर्ट टाइम पे हो जाता है, पंद्रह दिन में पूरी बॉडी क्लीन हो जाती है, या लोग विदेशों से डिसाइड करके आते हैं कि ठीक है मैं
एक बार आपको मैं ज़रा रोकता हूँ बीच में, लोग ये भी कहना चाहते हैं कि हमें पांचों कर्म करवा दो पंद्रह दिन में, तो ऐसे होता नहीं, क्योंकि वमन करने के बाद थोड़े दिन रुकना होता है, तुरंत हम विरेचन नहीं कर सकते। उसका वमन प्रोसीजर हो गया, अच्छी तरह से खाना खा लिया उसने एक छः छठवें सातवें दिन, उसके बाद वो फिर से चलो फिर से घी पियो और विरेचन शुरू करो, ऐसे होता नहीं, बिल्कुल होता नहीं। बैक टू बैक ऐसे पंचकर्म होते नहीं और कहीं पे करवा रहे हैं तो बिल्कुल गलत है, ये आप ध्यान में रखिए। आपको समय है इसलिए हम करें, तो क्या आपके शरीर की हम पूरी तरह से वाट लगाए? क्योंकि आयुर्वेद में ये कहा गया है कि अगर गलत पंचकर्म किया जाए तो कौन से रोग होते हैं उसकी लिस्ट बताइए। अगर वमन गलत हुआ तो क्या होगा, कौन से रोग होंगे, विरेचन गलत हुआ तो कौन से रोग होंगे, उसकी लिस्ट बताइए। तो क्या आप ये रोग आपके शरीर में और दूसरे रोग निर्माण करना चाहते हो? ऐसा बिल्कुल नहीं है, इसको बिल्कुल इजीली आप मत लीजिए।
तो वो एक तो पंचकर्म कराना भी है तो सही कराना है या फिर मत कराइए, क्योंकि गलत पंचकर्म आपकी जो बीमारी है उसको तो ठीक नहीं करेगा और भी बाकी बीमारियां पैदा कर सकता है, ऐसा आयुर्वेद के शास्त्रों में लिखा है। सर ये तो हुई बात ठीक है क्लीनिंग की, पर कई लोग का बोलना है कि ये हमें जड़ वड़ से कोई मतलब नहीं, हमें अभी जो तकलीफ हो रही है उसके लिए कुछ उपाय बताओ, कुछ घरेलू चीज़ें बताओ, तो उसके बारे में कुछ आप बताइए।
हाँ, तो घरेलू चीज़ें और घरेलू नुस्खों के बिना ऐसे कार्यक्रम लोकप्रिय नहीं होते। <laughs> और आयुर्वेद ये कहता है कि घरेलू नुस्खे एक अपनी जगह पे है, और लोग वो भी चाहते हैं कि भाई हमें आज अभी कुछ तकलीफ हो रही है, अब आपके क्लिनिक तक आने के लिए दो घंटे हैं, इसके बीच में क्या करें, वो भी उनकी तकलीफ ही है ना। तो एक आपको बता देता हूँ कि लोग बोलते हैं कि हमें जलन है, सीने में जलन हो रही है। वो मुझे याद आता है कि सीने में जलन और आ, और मुंबई में या शहर में हर शख्स अम्लपित्त से परेशान क्यों है? तो ये परेशान जो है सीने में जलन से, उसके लिए एक घरेलू उपाय बता देता हूँ कि जो एकदम बहुत इफ़ेक्टिव है। आपको मुनक्का पता होगा और हरड़ भी पता होगी, जिसको हरितकी कहते हैं। तो हरड़ के टुकड़े मिल जाते हैं बाज़ार में, आयुर्वेदिक दुकान में, और काला मुनक्का भी मिल जाता है। तो काला मुनक्का आप एक पाँच छः काले मुनक्के और हरड़ जो आते हैं उसके टुकड़े मिलते हैं, दो तीन टुकड़े, ऐसे मुंह में चबा के उसका रस निगलते रहिए, थोड़ा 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 थोड़ा। अगर आप ये करें, लोग तम्बाकू कैसे चबाते हैं वैसे ये चबाइए, तो इससे ना जलन बहुत अच्छी तरह से कम हो जाती है, अच्छी तरह से, जिसे हम रिफ्लक्स इसोफेजाइटिस कहते हैं। पित्त बहुत बार ऊपर आके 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 अन्न नलिका को सूजन आ जाती है और उसमें सादा खाना निगलने में, पानी निगलने भी इतनी मुश्किल हो जाती है, पूछो मत। तो तब ये बहुत ही असरदार ऐसा एक उपाय है, आप ज़रूर करके देखिए, इससे फ़ायदा हो।
वाह, आपने हरी तकी और ये बताया, हरी तकी और मुनक्के का सर उपाय बताया, पर कई लोगों को सर एक डाउट ये होता है कि आयुर्वेद की दवाइयाँ ना बहुत कड़वी होती हैं, तो खाने में वो मज़ा नहीं आता या तकलीफ़ होती है, तब क्या करें?
नहीं तो आप सिर्फ काला मुनक्का और सेंधा नमक खाइए थोड़ा सा, अगर आपको हरड़े से कुछ तकलीफ़ है तो काला नमक का मुनक्का और थोड़ा सा थोड़ा सा सेंधव, ये भी बहुत अच्छा काम करेगा। या सिर्फ काला मुनक्का आप पानी में भिगो के रखिए, उसका पानी पीजिए, वो भी काम करेगा अच्छी तरह से। और या फिर काले मुनक्का मुनक्कों का सूप पीजिए। पच्चीस काले मुनक मुनक्के आप अगर रात को भिगो के रखते हो दो कप पानी में, और उसका सूप सुबह में उबाल के एक कप कर लेते हो, छान के उसमें थोड़ा सा घी डालते हो और पीते हो, तो बहुत अच्छा टेस्टी सूप बन जाता है।
ये सर
उसमें थोड़ा सा थोड़ा सा आप नींबू का रस भी डालिए, थोड़ा सा, दो तीन ड्रॉप्स, और पीजिए, बहुत अच्छा काम करेगा।
पर ये सर कौन सी वाली Acidity में फ़ायदा करेगा, ये मुनक्का वाला जो आप पानी बोल रहे हैं?
ये आपने ये जो ऊर्ध्वगा अम्लपित्त जो हमने कहा ना, जिसमें ऊपर से खट्टी डकार आना और मुंह कड़वा और खट्टा होना और उल्टियाँ होना, उसमें इसका बहुत फ़ायदा होता है। और जिनको कॉन्स्टिपेशन है साथ,
हम्म।
बहुत अच्छा फ़ायदा हो। सर आपने उपाय तो बहुत कमाल के बताए कि ठीक है, जिनको कॉन्स्टिपेशन भी हो रहा है और बार बार एसिड भी ऊपर आ रहा है, वैसे लोग मुनक्के के जो सर ने दो तीन उपाय बताए वो बहुत फ़ायदा करेंगे। बट सर सवाल ये उठ रहा है कि कई बार जब हम आयुर्वेदिक डॉक्टर के पास जाते हैं और वो दवाइयाँ देते हैं और वो दवाइयाँ इतनी कड़वी होती हैं कि पीने का मन ही नहीं करता, तो ये आयुर्वेद में इतनी कड़वी दवा Acidity में क्यों दी जाती?
देखो, आयुर्वेद में अगर आप आते हो ना तो आपको सिर्फ वैद्यों की मीठी बातें मिलेगी, बाकी सब है वो कड़वा है। <laughs> ऐसा क्यों है? क्योंकि तिक्त रस यानी कड़वे वाले पदार्थ और वनस्पतियाँ, यही आम्लपित्त की शमन चिकित्सा यानी आम्लपित्त की ट्रीटमेंट वाले ड्रग्स है, दवाइयाँ हैं, जिसमें बहुत फेमस हुई गुड़ूची यानी गुड़वेल है, गिलोय है, और बाकी यानी पटोल है, किरात पर्व, किरात तिक्त है, हाँ वो है, ये सब भूनिम्ब जिसे आयुर्वेद में कहते हैं। तो ये सब तिक्त रस वाली दवाइयाँ कड़वी दवाइयाँ हैं, और कड़वी दवाइयों से जैसे कि हमने देखा था कि कटु अम्ल लवण तीन रस पित्त बढ़ाते हैं, तो पित्त कम करने वाले कौन से रस है? पित्त कम करने वाली दवाइयाँ कौन सी है, कौन से खाद्य पदार्थ है? खाद्य पदार्थों के बारे में आगे बात करेंगे, पथ्यकारक जो पदार्थ है, रेसिपीज है उसके बारे में। लेकिन अगर ट्रीटमेंट की बात की जाए तो तिक्त कषाय और मधुर, तिक्त यानी कड़वा, कषाय यानी कसैला, और मधुर यानी आपको पता है सामान्य भाषा में स्वीट। तो ये तिक्त कषाय और मधुर, तिक्त का उदाहरण है गिलोय, कषाय का उदाहरण है हरड़, और मधु का यानी मधुर रस का उदाहरण है यष्टि मध यानी यष्टि मधु जिसे कहा जाता है। तो ये तीन जो द्रव्य है ये प्रातिनिधिक स्वरूप से द्रव्य है तीन रसों के, तो इनसे चिकित्सा की जाती है। और पहले जो दवाई है वो तिक्त रस की यानी कड़वी ही है, और लोग लेते हैं, लोग उब चुके हैं ना दवाइयाँ एंटासिड लेके लेके, तो वो लेते हैं। और बहुत बार अभी कैसा है कि जो लोग काढ़ा नहीं पीना चाहते तो उनके लिए अभी टैबलेट्स भी अवेलेबल है, कोटेड टैबलेट्स भी अवेलेबल है, जो मुंह में रखने के बाद कड़वी टेस्ट ना दे लेकिन कड़वे रसों का असर पेट में जाने के बाद करे, ऐसी भी दवाइयाँ वो आज उपलब्ध है। तो ये हो सकता है, लेकिन कड़वा हम देते रहेंगे और ठीक करते रहेंगे।
करते रहेंगे। तो आयुर्वेदा में क्योंकि सर ने जैसे बताया था कि मीठे से भी लोगों को Acidity होती है, खट्टा, नमक, तीखा, तो बचते हैं, मतलब ये चार टेस्ट तो Acidity करते ही हैं, तो केवल दो ही टेस्ट बचता है, कड़वा और कसैला। तो शुरू में क्योंकि आयुर्वेदा में बोला गया छः रस बॉडी को बैलेंस करने का या स्वस्थ लाने का काम करता है, इसलिए हम आयुर्वेद में कई बार कड़वी और कसैली दवाइयाँ देते हैं, जैसे कि सर ने करेला बताया, गिलोय बताया, हरड़ बताई या फिर मुनक्का बताया।
अब यहाँ पर एक और सवाल उठता है कि सर आपने बोला गोली Acidity में ले सकते हैं, पर कई बार Acidity में ऐसी कंडीशन होती है कि सर गोली भी जो Acidity कम करने वाली है खाई तो उल्टी हो जाती है, तब क्या करें?
बहुत अच्छा प्रश्न पूछा आपने। तो तब आयुर्वेद में ऐसी दवाई है जो सिर्फ जबान पे, मुंह में चटाने के बाद भी काम करती है। इसका एक सुप्रसिद्ध उदाहरण है, वो है सूतशेखर रस, बहुत ही लोकप्रिय हुआ है। तो आयुर्वेद में सूतशेखर की गोलियां देना ऐसे कहाँ उल्लेख नहीं है। आप सूतशेखर की मात्रा यानी कि सूतशेखर की एक बड़ी सी ऐसी गोली मिलती है, बड़ी गोली, वो आप घिस के नींबू रस में या शहद में घिस के आप जबान पे चटाएं और उससे भी फायदा हो जाता है, उल्टियाँ तुरंत रुक जाती है। और सूतशेखर द्रव्य का प्रभाव है। सूतशेखर रस इसलिए बनाया गया है कि आप जब उल्टी हो रही हो, सरदर्द हो रहा हो और पेशेंट जो भी ले रहा हो बाहर आ रहा है, तो ऐसे क्या देंगे, काढ़ा देंगे उस समय, सुबह गोली देंगे, क्या देंगे क्या? तब ऐसी दवाइयों का जन्म हुआ जो सिर्फ जबान पे चटाने के बाद भी काम करेगी। ऐसी दवाइयाँ आयुर्वेद में है। एक सूतशेखर का एक उदाहरण दिया, ऐसे बहुत सारी दवाई।
तो ऐसी भी आयुर्वेद में दवाइयाँ हैं कि अगर आप गोली खा नहीं सकते, पानी भी पी रहे हो तो उल्टी हो जा रही है, गोली भी उल्टी हो जा रही है, तो ऐसी भी बहुत सारी दवाइयाँ जो केवल चाटने से Acidity ठीक हो जाती है। तो Acidity पे जबान पे केवल चाटने भर से, मतलब वो औषधि लगाने भर से Acidity कंट्रोल होती है या अम्लपित्त कंट्रोल होता है, इस टाइप की भी बहुत सी दवाइयाँ हैं। तो सर सवाल ये उठता है कि Acidity में और आयुर्वेद में कौन-कौन सी दवाइयाँ बताई गई हैं?
जैसे मैंने अभी सूतशेखर का जिक्र किया, वैसे आपको पता है कि सूतशेखर है, प्रवाल पंचामृत है, लघु सूतशेखर है, भूनिम्बादि काढ़ा है, धात्री लोह है, लीला विलास रस है, ऐसे बहुत सारी दवाइयाँ बताई गई है। तो उनसे हम ट्रीटमेंट करते हैं।
और भी सर दवाइयाँ हमें देखने मिलती है जैसे पथ्यादि क्वाथ, भूनिम्बादि क्वाथ, काम दूधा ये। तो सर ये अगर बीमारी एक है Acidity, तो कोई एक दवा बोलो ना, आप, आप 25-30 बीमारी है ये, मतलब दवाइयाँ बता के कंफ्यूज क्यों कर रहे हो? ऐसे लोगों को सवाल आते हैं।
तो कंफ्यूज मतलब ये है कि अगर आप कंफ्यूज जरूर हो जाओगे क्योंकि आपने शास्त्र नहीं पढ़ा, लेकिन वैद्य कंफ्यूज नहीं रहता। आप दवाइयों के सिर्फ नाम जान लो, इसका उपयोग करने के लिए आपको प्लीज़ वैद्य के पास जाना होगा, क्योंकि मैंने जैसे बताया कि अगर वातज अम्ल पित्त है, कफज है, ऊर्ध्वग है, अधोग है, यानी कि ऊपर से जिसके लक्षण दिखाई देते हैं, जिसके पित्त के लक्षण निचली नीचे की तरफ से दिखाई देते हैं, तो उसमें वो फर्क देख के और इस पेशेंट में जो बीमारी हुई है उसके कारण क्या है, वो बहुत सारी मीठी दवा, मीठी चीज़ें खा के, पदार्थ खा के ये हुआ है, या खट्टे रस के पानी पूरी, गोलगप्पे, पाव भाजी खा के ये अम्लपित्त हुआ है, या वेफर्स खाए, पापड़ खाए, अचार खाए, नमक इन चीज़ों से ये अम्लपित्त हुआ है। इस तरह की हम सोच रखते और ये सोच रख के इसकी संप्राप्ति यानी शरीर में घटने वाली घटनाएँ इस विशिष्ट रुग्ण में कैसे घटी, ये हम एक सूक्ष्म रूप से इसका निदान करते हैं और फिर दवाई सिलेक्ट करते हैं और वो देते हैं और तभी फायदा होता है। तो ये जनरलाइज दवाइयों का नाम आप ध्यान में रखो, लेकिन उसका उपयोग करना हो तो कृपया आप उपयोग अपनी सोच से। दुकान में आज ऐसी परिस्थिति है कि बिना प्रिस्क्रिप्शन आयुर्वेद की दवाइयाँ मिल जाती है, लेकिन ऐसे करना गलत है, क्योंकि उसकी मात्रा क्या होनी चाहिए, किसके प्रक-, कौन सी प्रकृति को ये दवाई सूट होगी, अब ऋतु कौन सा चल रहा है, भूख अच्छी है कि नहीं है, ये सब देख के आयुर्वेद की दवाइयाँ हम सिलेक्ट करते हैं। तो कृपया आप ये दवाइयों के सिर्फ नाम जान लीजिए और उपयोग सही मात्रा में करने के लिए, ठीक होने के लिए उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी वैद्य के ऊपर छोड़ दी।
Acidity में सर हम बहुत बार ये भी देखते हैं, जैसे कि आपने बताया कि अलग अलग दवाइयाँ हैं, उनके अलग अलग इम्पैक्ट है। कई बार सर ऐसा होता है कि पेशेंट को हम पथ्यादि क्वाथ लिख के देते हैं, उसके ऊपर लिखा हुआ है सिर दर्द की दवा, और पेशेंट दवा लेके वापस आता है कि मुझे तो Acidity थी, आपने सिर दर्द की दवा क्यों दे दी, आपको समझ में नहीं आता क्या?
ठीक है, तो आयुर्वेद में जब दवाइयाँ बताई गई तो उसका उपयोग कौन-कौन से बीमारियों में होगा, बीमारियों के कौन-कौन से स्टेज में होगा, कौन-कौन से लक्षणों में होगा, उसका उल्लेख किया है। उसे फलश्रुति कहते हैं। फलश्रुति मतलब दवाइयों का उपयोग कौन-कौन सी बीमारियों में करना चाहिए, उसकी लिस्ट दी हुई रहती है। अब ये पूरी की पूरी लिस्ट तो वो बॉटल पे नहीं छपी रहती। जो वैद्य को पता है भाई पथ्यादि काढ़ा शिरशूल के लिए है, सर दर्द के लिए बहुत अच्छी दवाई है, लेकिन वो और भी व्याधियों के लिए भी हो सकती है, जैसे कि सूतशेखर है, और भी कई व्याधियों में है। तो ये वैद्य तय करता है ना। तो आप लेबल के ऊपर मत जाइए, लेबल पे सिर्फ एक या दो व्याधियों का, बीमारियों का नाम लिखा रहेगा, लेकिन बाकी सब तो वैद्य ही जानता है।
सर आपने बताया कि ठीक है, ये समझ में आ गया कि दवा वैद्य से लेना है। एक और सवाल सर ऐसे उठता है कि आपने बोला था कि ये एसिड जो पेट में बनता है वो पूरे शरीर में घूमता है और पूरे शरीर को एसिडिक कर देता है और अलग अलग धातुओं में अलग अलग बीमारी करता है। तो सर कुछ लोग ना इस तरह के उनके सवाल होते हैं कि इसमें कुछ आप घरेलू उपाय बता सकते हैं क्या? तो मैं कुछ उसके रैंडम सवाल मतलब रैपिड फायर सवाल पूछता हूँ और आप प्लीज़ उसे बताइए। सबसे पहला सर, Acidity भी है और बाल भी झड़ रहा है, क्या करूँ?
बाल झड़ भी रहे हैं, पक भी रहे हैं, आंखों पे चश्मा आ रहा है, स्किन में थोड़ी रुक्षता आ रही है, ऐसे सब घटनाएं घटती है।
अगर रसधातु में अगर ये अम्लता पहुंच गई तो उसके लिए आप शतावरी का उपयोग कर सकते हो। शतावरी और गिलोय साथ में अगर आप लें और शहद के साथ ले और साथ में आप परहेज करें अच्छी तरह से, तो ये आपके लक्षण कम हो जाते हैं। बहुत बार उसमें थोड़ा सा यष्टि मधु भी डालिए तो आपको फ़ायदा मिलेगा, बाल गिरना कम हो जाता
सर कितनी कितनी मात्रा में और दिन में कब लें इसे?
है। ये समभाग यानी कि समान मात्रा में आप एक इकट्ठा करके एक बॉटल में भर के रखिए और एक चम्मच दो बार शहद के साथ या गर्म पानी के साथ, शहद और गर्म पानी के साथ नहीं, मैं फिर से दोहराता हूँ, ये चूर्ण शहद के साथ या गर्म पानी के साथ आप खाने के बाद जरूरी
तो बाल झड़ता है तो सर ने शतावरी, यष्टि मधु और उसके साथ सर आपने क्या बताया?
गिलोय,
गिलोय, ये तीन चीज़ें आप ले सकते हैं खाना खाने के बाद, तो आपको उसमें फ़ायदा देखने मिलेगा। ये चीज़ें टेम्परेरी फ़ायदा करती हैं, बट आप में से जिनको घरेलू चीज़ें करना पसंद है उनके लिए ये फ़ायदेमंद हो सकती है। सर कई लोगों को Acidity के साथ जॉइंट जॉइंट्स पेन भी होता है, जोड़ों का दर्द होता है, वो क्या करें?
वो गर्म पानी पिए, सिंपल सी दवाई, गर्म पानी पिए, थोड़ा सा लंघन करे, थोड़ा हल्का खाना खाए, तो जिसका जिक्र पहले हुआ था वो आम नहीं निर्माण होगा और फ़ायदा होगा। तो ये पहले करना चाहिए। और उसके लंघन मतलब है उपवास, उपवास मतलब कम खाना या बिल्कुल ना खाना, या वैद्य की निगरानी में वैद्य की सलाह से क्या खाना उसका बराबर तरह से उपयोग करना। तो या मूंग की दाल खाना, मूंग की दाल और चावल, या फिर खिचड़ी खाना, या फिर हल्के से घी और चावल खाना, गर्म पानी पी के रहना, एकदम सादा खाना, भूख लगे तब खाना। तो ऐसा ऐसा भी लंघन किया जाता है, या फिर सिर्फ गर्म पानी पी के। लंघन भी आम्लपित्त की बहुत अच्छी चिकित्सा है।
हम्म, कैसे?
मतलब कि आप, मैंने कहा था ना पहले ही कि अग्निमांद्य से ही रोग निर्माण होता है, तो जिनकी भूख कम हो गई है, दो तरह का, जैसे कि ऊर्ध्वगाधो का अम्लपित्त हमने जैसे कहा, वैसे भूख ज़्यादा लगती है ऐसे वाला अम्लपित्त है, और जिनको भूख कम लगती है ऐसे वाला अम्लपित्त है। तो जिनको भूख कम हो गई है उनको हम पहले लंघन देते हैं, तीन दिन का लंघन या पाँच दिन का लंघन देते हैं। उनको कहते हैं कि आप सिर्फ सिर्फ राजा के धान पे रहो। राजा के धान आपको पता होगा, तो उस राजा जो है तो उसके चावल की धान जिसको बोलते हैं, वो लेके उसको गर्म करो, उसमें थोड़ा सा घी डालो और वही चिवड़ा जैसे खाते हैं वैसे वो चावल की धान खाओ, या फिर उसका, उसको पानी में डाल के उबालो और उसका पानी पियो, या मूंग का पानी पियो और उसी पे रहो दो दिन तीन दिन। उससे क्या होगा, आपकी भूख बढ़ेगी और भूख बढ़ने के बाद अम्लपित्त शुरू होने की ये पहला पायदान है, अम्लपित्त कम होने का ये पहला पायदान है। और इससे क्या होगा, आपको जल्दी आपका अम्लपित्त ठीक हो जाएगा, दवाइयाँ भी अच्छी काम करेगी। तो ये लंघन होता है। तो जिनको आपका प्रश्न ये था कि जॉइंट के बीमार हो तो ये पहले लंघन करो।
जॉइंट्स का पेन,
बहुत बार लंघन करने से ये जॉइंट की बीमारियाँ कम हो जाती है जिनको अम्लपित्त और ये साथ में है, तो ये आप कराइए। दूसरी बात ये है कि इसके लिए हम क्या करें अगर बहुत ही ज़्यादा है तो, तो बहुत ही अगर ज़्यादा अम्लपित्त है तो उसमें भी और जोड़ों की शिकायत है तो उसमें भी आप गिलोय का उपयोग कर सकते हो ज़रूर। और उसमें गिलोय है और अमलकी है यानी कि आंवला है और नागरमोथा करके एक द्रव्य आता है, तो देखा हो, इन तीनों का मिश्रण आप करें और समान मात्रा में उसी तरह से और शहद के साथ या गर्म पानी के साथ ले तो उसका फ़ायदा।
जॉइंट्स पेन के लिए सर ने कमाल के कॉम्बिनेशंस बताए और मेन चीज़ बताई कि अगर आप लंघन करते हैं, उपवास करते हैं, तो कई लोग ऐसे भी जो बोलते हैं सुबह उठ के एड़ी में दर्द होता है जैसे ही पैर ज़मीन पे रखते हैं, उन वहाँ से लेके चाहे आपके गर्दन का दर्द तक हो, उन सारे लोगों के लिए उन्होंने कमाल के उपाय बताए कि गर्म पानी, उपवास और नागरमोथा, आंवला और गिलोय वाला एक जो प्रयोग है वो। सर कई लोगों को Acidity के साथ सीने में जलन या फिर पूरे बॉडी में जलन की तकलीफ होती है कि पूरी बॉडी जैसे लग रहा है जैसे किसी ने जला दी हो, इस लेवल की जलन होती है, थोड़ी भी हीट बर्दाश्त नहीं होती, वो क्या करें?
उसमें ज़्यादा करके लोगों को आँखों की जलन और हाथ पाँव के तौल तलवों की जलन ये ये ज़्यादा रहती है। तो उसके लिए आयुर्वेद में धान्यक हिम बताया है। हमारा जो सूखा धनिया होता है ना, बहुत अच्छा अच्छी दवाई है इसकी। तो आप क्या करें, आप एक कप पानी लें, उसमें दो चम्मच धान्यक यानी कि सूखा धनिया पाउडर ना मिले आपको, एक धनिया ही मिले जिसकी पाउडर ना हो की हुई हो, वो धनिया ज़्यादा अच्छा रहता है। तो उसको थोड़ा सा कूट के आप रात भर उसे भिगो के रखे रहने दो और सुबह में उसको छान के वो वो पानी में थोड़ी सी शक्कर मिला दो। जिनको डायबिटीज़ है वो शक्कर ना मिलाए, और थोड़ी सी शक्कर मिला के आप सुबह सुबह में खाली पेट ये धान्यक हिम यानी क्या, यानी कि धनिया धनियों का भिगाया हुआ पानी आप पिएंगे तो सात दिन में आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। दाह, पूरे शरीर का दाह इससे अच्छी तरह से कम हो जाता
तो अगर आप शरीर की जलन से परेशान हैं Acidity के साथ तो धनिया का प्रयोग सर ने बताया। अभी हम ले आए हैं, सर ने लाजा वर्ड एक बोला था, कई सारे लोग लाहा लाजा ये वर्ड बोला जाता है, महाराष्ट्र में ईजिली मिलता है, कई सारे लोग कंफ्यूज होते हैं वो है क्या, तो चलिए वो आपको दिखा देते हैं।
है। ये एक लाजा की थैली आपके सामने प्रस्तुत कर रहे हैं। कई बार ऐसे होता है कि जो अच्छी चीज़ें हैं वो हमें पता नहीं होती। तो ये लाजा है जिसे चावल की धान कहते हैं। अगर आपने गणपति अथर्व शीर्ष आपको पता हो आप इसे पढ़ते हो तो यो लाजेर यजति स मेधावान भवति, ऐसे वहाँ पे कहा गया है। लाजा से अगर आप गणपति की, गणेश जी की अगर पूजा करो तो वो व्यक्ति मेधावान बन जाता है। तो अगर ये लाजा है, ये आपने थोड़ा सा अपने खाने में यूज करना शुरू किया तो धीरे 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 आपकी मेधा यानी इंटेलिजेंस भी थोड़ा थोड़ा बढ़ेगा, ऐसे हमारे शास्त्रों का कहना है। तो इसका उपयोग हम ज़्यादा करके लोगों को जब लंघन देते हैं, यानी कि बिल्कुल खाली पेट रखते हैं, तब इसका उपयोग करते हैं। इसके लाजा मंड जिसे कहते हैं, यानी पानी में डाल के ये इसको लाजा चावल के धान को पानी में डाल के उबाला जाता है और उसका पानी पिया जाता है, या फिर इसको घी में अच्छी तरह से उसको गर्म करके उसमें थोड़ा जीरा पाउडर वगैरह डाल के उसको चिवड़े की तरह खाया जाता है। इससे क्या होता है, ये लाजा जो है ना, लाजा छर्दीशु वैसे कहा गया है। छर्दी मतलब क्या, उल्टी। जब उल्टियाँ होती है किसी वजह से होने दो, बुखार में होती है, अम्लपित्त में होती है, जब दस्त होता है तब होती है, पेट में खूब ख-, कुछ खराबी आ गई तब उल्टी होती है। जब कभी भी उल्टियाँ हो और कुछ भी पेट में नहीं जा रहा हो तो सबसे बेस्ट दवाई ये है चावल की धान। और इससे बनाया हुआ जो लाजा मंड यानी कि चावल का जो पानी है वो बना के आप एक एक चम्मच धीरे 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 ऐसे निगलते रहे तो उल्टी कम हो जाती है। उल्टी कम करने वाली सबसे अच्छी घरेलू दवाई ये लाजा है। इससे क्या होता है, इससे शरीर का पित्त जो है ना वो एब्सॉर्ब हो जाता है, कम हो जाता है, उसका शोषण हो जाता है। और उल्टी का जो एक पहला जो को लक्षण है जिसे जी मिचलना हम कहते हैं वो कम हो जाता है। तो ये बहुत अच्छी एक दवाई ये है, इसको आप घर में ज़रूर रखें।
Acidity के साथ एक जो हम अलग अलग लक्षणों की बात कर रहे हैं सर, उसमें एक और चीज़ देखी जाती है कि लोगों को Acidity के साथ स्किन डिसऑर्डर बहुत बार होता है। तो ऐसे लोग क्या करें जिनको स्किन भी ख़राब हो रही है और Acidity भी है?
हाँ, तो आपके शब्दों में अगर मैं बोलूँ तो आमल की कमाल की चीज़ है। <laughs> आमल की यानी आंवला। तो ऐसे बताया गया हमारे ग्रंथों में कि अगर आंवला और मूंग साथ में लिया जाए, मूंग, तो बहुत सारे रोग जैसे कि स्किन डिसीज़ है, सफ़ेद दाग जो बोलते हैं जिसे श्वित्र कहते हैं वो है, या फिर अम्लपित्त है, प्रमेह यानी डायबिटीज़ है, ऐसी बीमारियां नहीं होती।
जी जी।
तो ये अमल की एक बहुत महत्वपूर्ण अम्लपित्त की दवाई है। और अम्लपित्त में अमलकी का उपयोग बहुत अच्छी तरह से हम विविध कल्पों से या विविध उसके बनाए हुए तरीके से करते हैं। जैसे कि आंवले का मुरब्बा आप सब लोग जानते हो, तो आंवले का मुरब्बा सुबह में खाना, ये भी एक सुबह में उठने के बाद आंवले का मुरब्बा खाना, ये भी एक अम्लपित्त की बहुत अच्छी दवाई है। दूसरा हम लोग ये बता बनाते हैं अमल की मशी जिसे कहते हैं।
अमलकी का मशी यानी अमलकी का कोयला बनाना।
आमलकी का कोयला बनाना,
मतलब क्या करते हैं कि एक पाँच ग्राम मक्खन लेते हैं, सौ ग्राम अमलकी के टुकड़े, जो सूखे अमलकी के टुकड़े मिलते हैं वो बाज़ार में आयुर्वेदिक दुकान में मिल जाते हैं।
उसका पाउडर भी चलेगा क्या सर?
पाउडर चलेगा, लेकिन अगर आप ऐसे टुकड़े लोगे तो ज़्यादा अच्छा है।
जी जी।
तो पाँच ग्राम मक्खन आप कढ़ाई में डालिए और उसमें थोड़ा वो पतला हो जाएगा तो उसमें सौ ग्राम आप आंवले के टुकड़े या आंवले के आंवले की पाउडर डालिए और वो कलछुले से आप उसको घुमाते रहिए।
आंवला।
जल न जाए लेकिन कोयला बन जाए, काला बन जाए, तब तक वो करे। अगर वो टुकड़े हैं तो फिर इसको मिक्सर में डाल के उसका पाउडर करें और एक एक चम्मच आप खाने के पहले लें
खाने के पहले।
तो आपको अम्लपित्त में बहुत अच्छी राहत मिलती है। ऐसे ही सौंफ जो घर में रहती है, सौंफ, सौंफ आंवले का चूर्ण और गुलाब पत्तियों का चूर्ण, गुलाब पत्ते, सूखे गुलाब पत्ते, उनका चूर्ण, ये समान भाग में समभाग आप मिश्र करके रखिए एक बॉटल में और एक एक चम्मच खाने के बाद लीजिए, उसका भी अच्छा फ़ायदा अम्लपित्त में होता है।
जी। ओके, सो आंवले का एक सर ने कमाल का यूज़ बताया कि अगर आप आंवले के टुकड़े को लेके मक्खन में भूनते जाते हैं और तब तक जब तक काला कोयला ना हो जाए और वो वाला कॉम्बिनेशन लेते हैं तो स्किन और Acidity दोनों में बहुत अच्छा उसका फ़ायदा बताया। सर कई लोगों को Acidity और जो पूरे इंडिया की प्रॉब्लम होगी या पूरी दुनिया की प्रॉब्लम होगी वो है कॉन्स्टिपेशन, कि पेट ही साफ़ नहीं होता, जलन भी हो रही है और पेट साफ़ नहीं हो रहा है, तब क्या करें जब ये दो प्रॉब्लम साथ में है?
हाँ, तो उसमें आप इसबगोल की भूसी बोलते हैं जैसे ही, वो उपलब्ध है दुकान में, मार्केट में मिल जाती है। वो दो चम्मच आप पूरे बड़े दो चम्मच पानी में भिगो के रखें, एक बीस मिनट के बाद वो अच्छी तरह से भिग जाते हैं और फिर वो ले लीजिए, उससे पेट भी साफ़ हो जाता है और एक अम्लपित्त में भी बहुत अच्छा फ़र्क उससे आ जाता है। बाद में सब्जा की बीज भी मिलते हैं।
सब्जी के बीज, राइट।
सब्जे के बीज जो मिलते हैं ना, वो भी अगर आप पानी में 20 मिनट तक भिगो के रखें तो भी ऐसे फूल जाते हैं और उसका जेली जैसा बन जाता है। और अगर आप दूध पचा सकते हो, हाँ, तो उसमें थोड़ा दूध मिलाइए और वो आप खाली पेट लीजिए सुबह में, उसमें उससे भी पेट साफ होता है, शरीर की जलन कम हो जाती है और अच्छा फ़ायदा हो जाता है उससे भी। और काला मुनक्का का तो मैंने सूप के बारे में पहले ही आपसे आपका उल्लेख मैंने बातों में आ गया था।
जी जी आपने बताया।
तो काले मुनक्के का सूप आप लेंगे तो भी पेट साफ हो जाएगा, पित्त भी कम हो जाएगा।
सर कई लोगों को Acidity के साथ वो बोलते हैं कि सब कुछ ठीक ठाक है, पर जैसे ही हम ट्रैवलिंग करना चालू करते हैं, बस में, ट्रेन में, कार में बैठते हैं, तब उनको Acidity की तकलीफ़ ज़्यादा शुरू हो जाती है। ऐसे में क्या करें?
ऐसे में सबसे कमाल की चीज़ है, वो है सौंठ। हाँ तो सौंठ अगर आप लेते हो, और हम लोग कहते हैं कि आंवले का चूर्ण और सौंठ का चूर्ण, आंवला दो भाग और सौंठ चूर्ण एक भाग, ऐसे मिश्र करके आप रखिए।
सौंठ, ओके।
और हम क्या कहते हैं कि अगर आप ट्रैवलिंग कर रहे हो कार से, तो उसके दो दिन पहले, एक दिन पहले ये लेना शुरू कीजिए।
ओके।
और सुबह में जब आप अब निकलते हो या दोपहर में, तो पहले ही वो थोड़ा सा ले लीजिए और उससे आपको फ़ायदा होगा। ये जो सौंठ है, ये जो ये ट्रैवलिंग सिकनेस की बहुत अच्छी दवाई, तो उससे फ़ायदा होता है।
वाह। मोशन सिकनेस की अगर आपको तकलीफ़ होती है, ट्रैवलिंग से तकलीफ़ होती है, तो सौंठ और आंवले का कॉम्बिनेशन। और एक चीज़, बहुत ज़्यादा पेट भर के खा के ट्रैवल मत कीजिए, वरना उससे भी आपको उल्टी की तकलीफ़ हो सकती है। सर, कई लोगों को Acidity के साथ में पूरे शरीर में दर्द बहुत होता है, मतलब इतना दर्द होता है कि वो परेशान हो जाते हैं, और अगर एंटा मतलब दर्द कम करने की दवाइयाँ वो खाते हैं, एनाल्जेसिक कोई भी दवाइयाँ लेते हैं, तो उससे Acidity भी बढ़ती है। तब क्या करें जब दर्द भी है शरीर में और Acidity भी है?
ठीक है, तो उसमें जैसे मैंने वो संधिवात का आपने प्रश्न पूछा था कि जोड़ों का अगर दर्द है तो आपको पूरे बदन में दर्द है, इसका मतलब ये है कि आपको फिर से वही बात, आपको थोड़ा लंघन करना होगा, गर्म पानी पीना होगा, मूंग और वो चावल की धान जिसको जिसको लाजा कहते हैं, उसके ऊपर दो दिन तक तीन दिन तक रहना होगा। भूख बढ़ जाए तो वो समस्या आधी आपकी मिट जाएगी। और उसके बाद में किराततिक,
किरात तिक्त,
ये बहुत अच्छी दवाई है, ये कड़वी होती है, चिरायता बोलते हैं उसे।
कई लोग चिरायता भी बोलते
तो ये चिरायते का चूर्ण अगर आप लेते हो सौंठ के साथ, चिरायता चूर्ण दो भाग, एक भाग सौंठ का चूर्ण गर्म पानी के साथ अगर आप लेते हो दिन में दो बार खाने के बाद, तो आपको छः सात दिन में आपका ये बदन दर्द कम हो जाएगा।
सर लास्ट दो और सवाल, क्योंकि Acidity से जुड़े लक्षण तो बहुत सारे हो सकते हैं, पर दो और मेन चीज़ें देखने मिलती है। एक ये कि सर कई लोगों को Acidity होते होते लंबे टाइम में अल्सर्स हो जाता है, तो वो क्या करे कि Acidity भी है और अल्सर्स भी हो गए हैं।
तो ये तो मैंने कहा वैसे कि ये नुस्खों की बात चल रही है और नुस्खों का एक अपना लिमिटेशन होता है, ये घरेलू उपाय ही है।
जी जी, सही बात।
तो आप अल्सर में आप घर में घरेलू उपचार ना करें तो बेहतर है, आप वैद्य की सलाह लें। फिर भी अगर आप जानना चाहते हो कि अगर कोई ऐसा छोटी सी चीज़ आप बता दो, तो सबसे अच्छी चीज़ है वो है मुलेठी या यष्टि मधु।
बोले जी,
तो यष्टि मधु अगर आप सुबह में उठने के बाद घी के साथ चाट के खाते हो धीरे धीरे और ऊपर थोड़ा सा गर्म पानी पीते हो, तो ये आंतों के पेट के घाव भरने वाली बहुत अच्छी सीधी सादी दवाई है।
ये मुंह के छाले में भी फ़ायदेमंद रहेंगे।
उनके छाले में भी फायदेमंद है, बहुत अच्छे फायदे। ये जो ये होता है ना फिशर जिसे कहते हैं, और या फिर वो मल के द्वार यानी गुदा द्वार का दाह जिसके आपने आपने जिक्र किया, उसमें भी इसका फ़ायदा होता है।
फिशर्स, हाँ, फ़ायदेमंद है। और सर लास्ट सवाल Acidity से जो जुड़ा हुआ है नुस्खों के बारे में या लक्षणों के बारे में, कई लोगों को सर Acidity रहती है, खास करके महिलाओं में देखा जाता है, और लंबे टाइम तक Acidity होने के कारण उनके शरीर में खून की कमी देखने मिलती है कि हमेशा उनका हीमोग्लोबिन आठ नौ उसके आसपास ही रहता है। तब क्या करें जब Acidity भी की तकलीफ भी है और खून की भी कमी हो रही है?
हाँ, तो उसमें आप लोहे के बर्तन का उपयोग कीजिए।
हम्म,
लोहे के बर्तन में सब्जियां बनाइए, घर में कढ़ाई लोहे की लाइए, एक लोहे का आपको तवा भी मिल जाता है, तो उस पर आप उसके आप डोसा रोटी उसमें कीजिए।
हम्म, जी जी। हम्म,
दूसरी बात यह है कि अगर अम्लपित्त की ये जो स्त्री है उसको अगर दूध अच्छी तरह से हजम हो रहा है तो एक लोहे की बर्तन में या लोहे की कढ़ाई में आप दूध उबालिए और वो दूध को पीजिए तो आपको फ़ायदा होगा। तो लोहे के बर्तन से भी धीरे धीरे अच्छी तरह से लोहा बढ़ जाता है। दूसरा है एक अच्छा उपाय, वो है अनार।
अनार, जी,
एक अनार सौ बीमार, ऐसी एक कहावत है, लेकिन अनार आज सब जगह अवेलेबल है, अच्छी तरह से मिलता भी है।
बारह महीने।
तो अनार का रस आप अगर लेते हो निकाल के, दो अनार या एक अनार का अस रस निकाल के आप सुबह में पीते हो, थोड़ा सा उसमें जीरा डाल के, तो अनार के रस से भी बहुत अच्छी तरह से धीरे धीरे लोह की मात्रा बढ़ने लगती है। लोह की मात्रा शरीर में बढ़ने के लिए आपको कसैले द्रव्यों का और पदार्थों का उपयोग छोड़ना होगा, जिसमें चाय और कॉफ़ी आते हैं।
ओके।
और चाय और कॉफ़ी का अगर आप ज़्यादा यूज़ करते हो, बहुत सारी महिलाएं कॉफ़ी पीती है और बड़े बड़े सीरियल में दिखाते हैं ना बड़े गिलास, वो बड़े गिलास में चाय पीने की और कॉफ़ी पीने की आजकल फैशन आई हुई है, तो वो पीते हैं।
हम्म, जी।
तो ज़्यादा मात्रा में चाय और कॉफ़ी पीना, ये आप अगर लोहा बढ़ाना चाहते हो तो छोड़ दीजिए। और ये मैंने कहा वैसे लोहे के बर्तन है, अनार का है तो अनार का उपयोग कीजिए तो बढ़ेगा वो। आंवले के साथ भी एक धात्री लोह करके दवाई आती है, फिर भी वो वैद्य के सलाह से लेनी है, तो इसका उपयोग आप करें। <clears throat> मुनक का जो होता है उसका एक अवलेह है, द्राक्षा अवलेह, उसका भी उपयोग अगर आप करें, उसमें एक्चुअली उसमें लोह का ऐसा कोई दवाई नहीं है, ऐसी कोई दवाई नहीं है, लेकिन अगर आप द्राक्षा अवलेह लेते हो तो धीरे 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 खून बढ़ जाता है। और बाकी खून जिससे बढ़ता है, लोह जिससे बढ़ता है, ऐसे वाले खाने के व्यंजन कौन से है, पदार्थ कौन से है, कौन से फल है, वो तो आप जानोगे, वो आप उसमें उपयोग कीजिए, खाने में रखिए।
और Acidity से जुड़ा सर एक और सवाल ये है कि कब लोगों को इन घरेलू नुस्खों को छोड़कर वैद्य के पास या आयुर्वेदिक डॉक्टर के पास जाना ज़्यादा सही रहेगा, वो कौन सी कंडीशन है?
कौन सी कंडीशन है, मतलब ऐसा है कि आप घरेलू नुस्खों का उपयोग सात दिन तक करें।
सात दिन।
सात दिन में अगर ये लक्षण कम ना हो या थोड़े से कम हो जाए लेकिन आपको तकलीफ शुरू ही रहे तो आप ज़रूर वैद्य को मिलना चाहिए आपको। और मैंने जैसे पहले कहा कि अम्लपित्त एक पथ्य साध्य व्याधि है, सिर्फ दवाइयों से घरेलू नुस्खों से ठीक नहीं होगा। हमने इतनी सारी हेतुओं की बात की, संप्राप्ति और लक्षणों की बात की, कैसे अम्लपित्त शरीर में होता है, तो हर एक व्यक्ति की परीक्षा तो करनी होगी। भाई आपको अम्लपित्त किस वजह से है वो तो देखना होगा, उसका पथ्य आपको करना होगा, दिनचर्या आपकी सुधारनी होगी, आपकी लाइफस्टाइल चेंज करनी होगी। तो वो सब चीज़ें आप, आप कैसे जानोगे? वैद्य के पास जाने के लिए तो जानोगे। तो ये आपको करना ही होगा, सिर्फ नुस्खों से काम नहीं चलता।
सर Acidity से जुड़ा एक और चीज़ देखा जाता है कि कई लोगों को एच पाइलोरी इन्फेक्शन होता है और उसके साथ उस इन्फेक्शन के कारण उनको कंटिन्यू Acidity होती है। मॉडर्न में उनको एंटीबायोटिक्स और इस तरह की चीज़ें दी जाती हैं। क्या आयुर्वेदा में भी इसका कुछ इलाज बताया गया है?
हाँ, तो एच पाइलोरी का उल्लेख तो होगा नहीं आयुर्वेद में। ये तो आज की नए जनरेशन की संशोधन के रिसर्च के बाद ये बात हमें पता चली है।
जी।
हम क्या करते हैं, एच पाइलोरी से हो या किसी वजह से हो, अंदर एंडोस्कोपी का रिपोर्ट ये ये फलाना ऐसे आया हो, रिपोर्ट कोई बता दे हो ब्लड की इन्वेस्टिगेशन से या कुछ भी, हम लोग हमारी आयुर्वेद की दृष्टि से परीक्षा करते हैं और वैसी चिकित्सा देते हैं। अगर एच पाइलोरी की आप बात कर रहे हो तो उसमें वमन कराना ही फायदेमंद है। बहुत सारे एच पाइलोरी के रुग्ण जो है वो वमन कराने से अच्छे हो गए, ऐसा है।
चलिए सर इसके बाद आते हैं आ, कुछ डाइट के बारे में, क्योंकि लोगों का सबसे ज़्यादा कंफ्यूजन यही रहता है कि ठीक है दवाइयाँ मिल जाती है, बीमारी के बारे में भी जानकारी मिल जाती है, पर एग्जैक्टली हम खाएं क्या ये कोई नहीं बताता और हम हमेशा कंफ्यूज रहते हैं कि ये खाएं कि ये ना खाएं ऐसे। तो सर कौन-कौन सी चीज़ें आप अपने जो आपके Acidity के पेशेंट्स हैं उनको आप बोलते हैं कि भाई आपके डाइट में ये चीज़ें आप ज़रूर रखो?
बिल्कुल, तो इसका एक श्लोक आपके सामने रखना चाहता हूँ। अब ये हमारा जो कार्यक्रम है उसके हम अंत तक आए तो एक अच्छा एक श्लोक बताता हूँ। तो एक योग रत्नाकर करके जो ग्रंथ है उसमें एक बहुत अच्छा श्लोक आया है कि जलानि तप्त शीतानि, जलानि तप्त शीतानि शर्करा मधुवास्तुकम, जलानि तप्त शीतानि शर्करा मधु सक्तवा, सॉरी शर्करा मधु सक्तवः कर्कोटकम कारवेल्लकम रंभा पुष्पम च वास्तुकम।
हम्म, हम्म,
इसमें ऐसी लिस्ट बताई गई। अभी एक एक शब्द का हम अर्थ देखते हैं।
जी।
जलानी तप्त शीतानी, इसका मतलब है गरम करके ठंडा किया हुआ पानी, ये आप पीजिए सही मात्रा में सही वक्त। तो इसकी चर्चा पहले हो चुकी है, हम फिर से दोहराना नहीं चाहते। दूसरा है मधु यानी कि मध, शहद। शहद ये किसी भी अम्लपित्त के रुग्ण के लिए शहद एक बहुत अच्छी दवाई है, तो शहद का उपयोग आप कीजिए। दवाइयाँ भी शहद के साथ लीजिए अम्लपित्त में।
बाद में आया सक्तवा यानी सख्तू, सख्तू के यानी सत्तू का जो आता है आटा, उसका उपयोग कीजिए या सख्तू का उपयोग कीजिए। बाद में आया ये कारवेलक यानी करेला, करेला का आप उपयोग कीजिए।
करेला।
वास्तुक का मतलब है बथुआ, उसकी सब्जी का उपयोग आप कीजिए। रंभा पुष्प यानी कि केले का फल, केले का फल के पहले आने वाला पुष्प, तो ये केले का पुष्प उसकी सब्जी भी महाराष्ट्र में बनती है, बाकी नॉर्थ इंडिया में नहीं बनती, लेकिन ये बहुत अच्छी फ़ायदेमंद है इसमें अम्लपित्त में। बाकी रह गया उसमें है कद्दू है, बाद में टिंडी है, परवर है, ये सब सब्जियां जो है, लौकी है, ये सब सब्जियां अम्लपित्त में फ़ायदेमंद है, उसका आप उपयोग कीजिए। ज्वार की रोटी का उपयोग कीजिए, गेहूं की रोटी थोड़ी कम खाइए, ज्वार की रोटी खाइए, तो उससे भी अम्लपित्त में फ़ायदा हो जाता है। चावल जो है अगर हो सके तो कुकर में ना पकाए, बाहर पकाए उसको। पुराना चावल हो तो बहुत अच्छा, उसका पानी निकालिए और वो वो दाल के साथ खाइए। मूंग की दाल ये ज़्यादा करके ज़्यादा पथ्यकारक है, उसका उपयोग कीजिए। और इसी तरह से आप थोड़ा करते रहेंगे कुछ हफ्तों तक, महीनों तक, तो धीरे धीरे आपकी सिस्टम में सुधार आएगा <clears throat> और फ़ायदा होगा।
सर Acidity में कौन से मिल्क प्रोडक्ट्स यूज़ कर सकते हैं?
Acidity में सिर्फ घी का उपयोग अच्छा है।
घी का उपयोग कर।
और आपको कहूँ तो दही और तक्र यानी छाछ, ये दोनों उष्ण है, तो अम्लपित्त में उसको सावधान थे, सावधगिरी से, सावधानते से उसका उपयोग करना चाहिए। तो दही और तक्र का उपयोग आप आ, सोच के कीजिए।
वैसे कई लोग को लगता है कि दही तो ठंडा है और छाछ या जिसको तक्र बोलते हैं वो तो ठंडा है।
दही तो अब मैंने आपको कहा कि पहले ही हमारा बात बात हो चुकी कि गोरस यानी कि दूध और दुग्धजन्य पदार्थ है, जिसमें से दूध, दही, पनीर, योगर्ट, छाछ,
मक्खन भी उसमें आता
चीज़, ये सब अम्लपित्त के लिए बिल्कुल अपथ्यकारक यानी कि फ़ायदेमंद चीज़ें नहीं है। जो बची हुई है उसमें है मक्खन और घी, और उससे भी अच्छा है घी, जो जो भूख को बढ़ाता है, पित्त को कम करता है। तो घी का उपयोग आप ज़रूर कीजिए। और बाकी सब जो मैंने बताया छाछ वगैरह, वो आपकी प्रकृति को, और अभी आपको अम्लपित्त है तो वो कंडीशन में चल सकता है कि नहीं, आप ले सकते हैं कि नहीं, उसका आप वैद्य की सलाह उसमें आप ज़रूर लें। लेकिन ये सब चीज़ें आप बंद करें। और बाकी ये सब तो है, मैंने जैसे हेतुओं का हुआ उसमें ब्रेड है और बेकरी प्रोडक्ट्स है, ये सब तो आपको बंद करने होंगे, अवॉइड करने होंगे।
ठंडा दूध के बारे में हम, ठंडी दूध के बारे में हमारी चर्चा हुई, वो आपको नहीं लेना है। तो ये सब आप ज़रूर करते रहिए।
सर आपने रोटी के बारे में बताया कि उसमें ज्वार की रोटी ले सकते हैं। आजकल मिलेट्स के बारे में बहुत सारी बातचीत होती है, तो ज्वार के अलावा आपने बोला गेहूं कम खाओ, पर गेहूं ही बहुत सारे लोग खाते हैं, तो गेहूं छोड़ के और कौन-कौन सी रोटी है जो लोग खा सकते
ज्वार की रोटी खा सकते हैं, रागी की रोटी खा सकते हैं,
हैं? जौ।
जौ की रोटी खा सकते हैं और बाजरे की रोटी, बाजरा थोड़ा उष्ण होता है, लेकिन ये चार रोटियां आप ज़रूर खा सकते हैं जो अम्लपित्त में फ़ायदेमंद है।
उष्ण है,
दूसरा एक चीज़ है कुलत्थ यानी कुल्थी।
कुलत, जी जी।
ये जो इसका चलन महाराष्ट्र में भी है, कहीं उत्तराखंड में भी है। तो ये कुल्थी जो है ये महाराष्ट्र में बारिश के दिनों में खाई जाती है जब थोड़ी ठंडक होती है। लेकिन अगर कुल्थी का जो आपने अगर कोई बनाया उसका पदार्थ और वो लंबे समय तक लिया, बार बार लिया, तो कुलत्थम अम्लपित्त जननानाम, ऐसा आयुर्वेद में कहा कि कुलत्थ के कारण अम्लपित्त होता ही है। तो अम्लपित्त में कुलत्थ का उपयोग नहीं, कुल्थी का उपयोग नहीं करना चाहिए, ये ध्यान में रखिए।
सर कुल्थी की दाल के बारे में आपने बोला कि वो Acidity करती है, और भी कोई दालें हैं जो Acidity का कारण बनती हैं?
इसमें एक बहुत बड़ी गहत गलतफहमी है, वो तुअर के दाल पे है।
तुअर के दाल
तुअर के दाल अम्लपित्त वाले लोग पहले बंद करते हैं वो तुअर की दाल, लेकिन तुअर के दाल का ऐसा हमारा आयुर्वेद का मानना है कि तुअर की दाल इतनी नुकसानकारक अम्लपित्त में नहीं है, नहीं है।
नहीं है।
आप मूंग के दाल से शुरुआत करें, पथ्य का खाने की शुरुआत करें, धीरे धीरे आप तुअर की दाल भी शुरू कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं। तुअर की दाल लेने से अम्लपित्त होता ही है ऐसा नहीं है, ये ध्यान में रखिए।
उड़द की दाल सर?
उड़द की दाल तो बिल्कुल ही अम्लपित्त करने वाली है, गुरु गुण से है, मतलब हो, हाजमा होने के लिए बहुत ही हेवी है, तो बिल्कुल ना खाए आप। जब अम्लपित्त धीरे धीरे ठीक होने लगता है तब आप खाइए ज़रूर।
कई कई सारे लोगों का सर अभी कुछ रैंडम ऐसे सवाल भी आते हैं कि फिर Acidity में क्या सलाद या जो कच्चे चीज़ें मिलती हैं, कई आजकल बहुत बार बातचीत मिलती है कि आधा कच्चा खाओ, आधा पेट भर के, और फिर जो जितनी भूख बची है उसमें आप अपना दाल चावल भाजी रोटी खाओ। तो क्या Acidity में ये प्रैक्टिस अच्छी?
नहीं, वो तो आप स्थौल्य में यानी कि जो वेट रिडक्शन करना चाहते हैं, वजन कम करना चाहते हैं, उनके लिए आ, बोला जाता है। लेकिन जैसे मैंने पहले जिक्र किया था, अपक्व अन्न जो अच्छी तरह से जिसको पकाया नहीं गया वो अन्न अम्लपित्त में नुकसानकारक है। तो इसके लिए आधा पका पकाया हुआ ही नहीं, जैसे कि सैलड है, वो खाना बिल्कुल ठीक नहीं है अम्लपित्त में, वो नहीं खाना चाहिए। और आप ऐसी चीज़ों की बात कर रहे हो ना कि सैलड खाओ, खाने की चीज़ खाने की, दही खाने की, आइसक्रीम खाने की हम बात कर रहे हैं। एक मुझे इस पे एक संस्कृत सुभाषित याद आता है और वो है कि दीपयेत उदरस्थम वन्निम दारिद्र्यम परम औषधम।
जी।
इसका मतलब ये है कि जो धनवान नहीं है, जो दरिद्री है, वो अच्छा अग्नि रखता है, अच्छी भूख रखता है और उससे उसे अम्लपित्त नहीं होता। दारिद्र्य अग्नि बढ़ाने की परम औषध है, ऐसा एक सुभाषित है। इसका मतलब क्या हुआ कि धनवान व्यक्ति जो है ना, वो सब मंगा सकते हैं, उनके पास दौलत है, सब जगह पे बा, बारह महीनों चौबीस घंटों सब अवेलेबल है। हम हम पहले अंडर डेवलप कंट्री थे, अब हमारे दशकों से हमारी वृद्धि हो रही है, हम अपने एक बड़े देश बन रहे हैं पूरे विश्व में और हमारी परचेसिंग कैपेसिटी बन गई है। ये प्रॉब्लम ऑफ प्लेंटी है और हम ऐप है हमारे पास, हम तुरंत रात के दो बजे भी जो चाहे वो मंगा सकते हो। तो क्या आप खरीदने की क्षमता रखते हो, लेकिन क्या पचाने की क्षमता रखते हो? अगर ये नहीं रखते तो आप सोच के खाइए, ये जरूरी है। तो दारिद्र्यम परम औषधम, ये ध्यान में रखिए। और अम्लपित्त वैसे तो धनवान लोगों की।
<laughs> तो एकदम बहुत बहुत ही हिट करने वाली बात यह है कि खरीदने की कैपेसिटी है, बट अगर आपके पचाने की कैपेसिटी नहीं है तो फिर ये आपको दो चीज़ों में सोचना पड़ेगा। आप अपने पचाने की कैपेसिटी बढ़ाइए, जो भी व्यायाम या जो कुछ चीज़ें हैं, दारिद्र्य बन के तो <laughs> ऑब्वियस सी बात है वो नहीं करेंगे।
मेरा कहने का मैसेज ये था कि आप सोचिए कि आप पैसे वाले हो, लेकिन पैसे से आरोग्य नहीं खरीदा जा सकता, हेल्थ पैसे से नहीं मिलती।
एकदम सही बात सर। सर और कुछ अभी डाउट्स मैंने यूट्यूब पे हमारा चौदह लाख से ज़्यादा लोगों की हमारा परिवार है, फैमिली है, और उसमें मैंने कमेंट डाला था कि हमारे पास Acidity के बारे में बहुत ही कमाल के वक्ता आ रहे हैं, तो आप अपने जो जो सवाल हैं वो आप कमेंट करके पूछिए। तो ऐसे सर कई सारे सवाल आए हैं, मैं उसको आपसे पूछते जाता हूँ और आप बताते जाइए। सर कुछ लोग के ऐसे सवाल है कि Acidity में 24 घंटे में दिन में कितनी बार खाना चाहिए?
तीन बार।
ठीक। सर नाश्ते में Acidity में क्या खाएं?
आ, अभी बताया वो चावल के धान खाए, मूंग खाए, गर्म पानी पिए, अंजीर खाए, मुनक्का खाए,
सर Acidity में मीठा खाने का बहुत मन करता है तो क्या करें?
मीठा ना खाए, मीठी बात करे।
<laughs> और जैसे कोई सेफ ऑप्शन हो कि बहुत ही मीठा खाने की इच्छा हो रही है तब क्या करें?
तब मीठा खाने की इच्छा हो रही है तो सबसे मीठी अच्छी दवाई अम्लपित्त की वो शहद है। शहद और रोटी खाइए आप,
मुरक्का उसमें ले सकते हैं?
मुनक्का ले सकते हैं, आंवले के मुरब्बे के साथ रोटी खाइए।
सर क्या Acidity में फास्टिंग कर सकते हैं?
बिल्कुल कर सकते हैं, वो तो ट्रीटमेंट ही है।
अ, अगर रात का खाना लेट हो रहा है तो क्या सुबह नाश्ता कर सकते हैं?
बिल्कुल नहीं करना चाहिए भूख लगने तक।
भूखी रहने पर Acidity ज़्यादा तकलीफ बढ़ जाती है, तब क्या करें?
खाना खाएं।
ठीक है सर, कई लोगों का बोलना है कि पंजाबी और साउथ इंडियन खाना खाते समय खाने के बाद बहुत ज़्यादा जलन होती है सीने में, तो कोल्ड ड्रिंक पी लेते तो अच्छा लगता है, तो ये साउथ इंडियन या पंजाबी खाने के साथ कोल्ड ड्रिंक ये चलेगा क्या?
आ, आपको चल सकता है, आपके पेट को नहीं चलेगा, आप दुष्ट चक्र में पड़ जाओगे, आपको फिर से Acidity होगी दूसरे दिन,
कि जलन नहीं होगी बट अंदर ही अंदर आप
अंदर बिल्कुल बिल्कुल हो जाएगा।
ठीक है सर, कई लोग सुबह उठ के टॉनिक के नाम पर दो चम्मच घी या फिर गर्म पानी, शहद या तीन चार कच्चा लहसुन, इस तरह की चीज़ें खाते हैं, तो क्या वो प्रैक्टिस सही है Acidity में?
Acidity में लहसुन खाना ये बिल्कुल ही गलत है। आपको सोच के खाना होगा। जिनको, जिनकी उष्णता बढ़ गई है शरीर में उनको लहसुन बिल्कुल नहीं खाना चाहिए। और ये मार्च, अप्रैल और अक्टूबर महीने जिनका हमने जिक्र किया था, बड़ी और छोटी गर्मी का सीज़न, उसमें तो बिल्कुल लहसुन नहीं खाना चाहिए। आप शहद ठंडे पानी के साथ ले सकते हो, गर्म पानी के साथ नहीं। और घृत यानी कि घी और शहद का आपने पूछा था, तो घी और शहद असमान मात्रा में, असमान मात्रा में, घी ज़्यादा शहद कम या शहद ज़्यादा घी कम, ऐसी मात्रा में आप चाट के ले सकते हो सुबह में।
Acidity में सर आजकल एप्पल सीडर विनेगर के बहुत सारे बेनिफिट्स बताए जा रहे हैं कि स्टमक का जो पीएच आपका डाउन है उसे ठीक करता है, तो क्या Acidity में एप्पल सीडर विनेगर ले सकते?
बिल्कुल नहीं ले सकते, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा अम्लता वाली चीज़ है, जिसका एक वर्ड का जिक्र किया था शुक्तता, यानी कि बहुत ही उत्तम अत्यधिक मात्रा में बढ़ी हुई अम्लता उसमें रहती है, तो ये अम्लपित्त में नुकसानदायक ही है।
सर कई लोगों का ऐसा है कि बोलते हैं आप कौन सी लाइफस्टाइल चेंजेस कुछ रिकमेंड करेंगे जो कि Acidity पेशेंट को ज़रूर करनी चाहिए?
जो हमने कहा था दो तीन चीज़ें, आप सही वक्त पे सो सोइए। और अगर आप फिर से एक श्लोक बताओ, <laughs> हिताशी स्यात् मिताशी स्यात् कालभोजी जितेंद्रिया, चार आप चीज़ें करो, चार चीज़ें करो।
हाँ प्लीज़ ज़रूर। हम्म, हम्म।
हिताशी स्यात्, हितकर खाना जो है वो खाओ, टाइम शेड्यूल पे खाओ। हमने अढ़ाई घंटे और पाँच घंटे की बात की थी, तो हितकर खाना खाओ, टाइम पे खाओ। मिताशी स्यात् मतलब थोड़ा कम खाना खाओ।
पेट भर के खाना मत खाओ। आयुर्वेद में चतुर्थम अवशेषयत कहा है, थोड़ा सा वन फोर्थ भाग छोड़ दो खाने में।
मतलब जितनी भूख है उसका।
जितनी भूख है उसमें वन फोर्थ आपके पेट की कैपेसिटी, उसके चार भाग करो, उसमें से वन फोर्थ भाग छोड़ दो, ठीक है। चतुर्थम अवशेषयत। तो हिताशी स्यात् मिताशी स्यात्। कालभुजी का मतलब है समय पे खाना खाओ और जितेंद्र बन के खाओ। अब ये जितेंद्र क्या बात है, जितेंद्र नाम सुनते हमें सुपरस्टार याद आता है, तो वो वाली बात नहीं। जितेंद्र का मतलब है इंद्रियों पे विजय मिला, विजय आप रखो और खाना खाओ। इसका मतलब यह हुआ कि मेरे पास खाना परोसा हुआ है, लोग आइसक्रीम खाने के लिए बुला रहे हैं, कोल्ड ड्रिंक्स पीने के लिए बुला रहे हैं, बियर पीने को कह रहे हैं, समोसा ला रहे हैं, लेकिन आपको आपका जो मोह है वो आपको इसमें और खड्डे में डालेगा। आप मोह पे विजय रखो, जितना आपको हजम होता है उतना ही खाओ, लोग आपके सामने रखेंगे, आपको उपलब्धि भी होगा, लेकिन आप मत खाओ। तो हिताशी स्यात् मिताशी स्यात् कालभोजी जितेंद्रिया, ये चार चीज़ें आप करो तो अम्लपित्त में फ़ायदा है। लाइफस्टाइल के बारे में बात हुई तो ये चार चीज़ें हैं। और सोने का समय हमने बोला, सुबह में क्या करना चाहिए, खाना कब खाना चाहिए, सबका हमने आप अभी उल्लेख हुआ हमारी चर्चा में।
सर आपने बियर के बारे में बोला, तो क्या अल्कोहल जो है, कई लोग सोचते हैं बियर ठंडी है या कई लोग नॉनवेज के साथ अल्कोहल लेते हैं, वो भी Acidity के कारणों में आते हैं?
मद्य है, मद्य Acidity के कारणों में बताया गया है। मद्यपान Acidity करने वाला तो है ही, पूरे जगत की मान्यता है, आयुर्वेद क्यों, सब तो डॉक्टर्स कहते ही आप अल्कोहल बंद करो जितना हो सके जल्दी।
सर Acidity में कौन से मसाले खा सकते हैं खाने में?
आ, खाने में जीरा है, धनिया है, लौंग है, हाँ लौंग बिल्कुल अम्लपित्त कम कर दी है, तो थोड़ी मात्रा में ये हरा धनिया है, सूखा धनिया है, ये आप जरूर, सौंफ है, ये सब आप जरूर खा, हल्दी भी खा सकते हैं।
लौंग, हल्दी यूज़ कर सकते, Acidity में घी। पर आपने जैसे सर बोला कि पहले अग्नि अच्छी करो और अग्नि अच्छी होने के बाद घी खाना लोगों के लिए ज़्यादा फ़ायदेमंद होगा। ज़्यादातर सवाल सर ऐसे ही थे। फिर कई लोगों के इस तरह के सवाल हैं कि उनको ये बीमारी लंबे समय से है और वो इतना परेशान हो गए कि उनके मन में डाउट आता है क्या ये बीमारी कभी सच में मतलब ठीक भी होती है Acidity?
हाँ Acidity ठीक होती है, क्यों नहीं होती?
कि लोग 20-25 साल से सर परेशान हो गए तो
हाँ तो फिर भी ठीक हो जाती है। आपने सही ट्रीटमेंट नहीं लिया आज तक, आपने सिर्फ दवाइयाँ ली और दवाइयों से ठीक करने की कोशिश की। हम बाकी चिकित्सा पद्धतियों पर हम अपना मत प्रदर्शित नहीं करना चाहते, लेकिन हम आयुर्वेद की दृष्टि से अगर बोले तो आयुर्वेद में सर्व सर्वोत्तम सर्वांगीण चिकित्सा है, जिसमें मैंने कहा वैसे कि आपकी हम दिनचर्या अच्छी तरह से करेंगे, हम आपको डाइट का प्रमाण लिख के देंगे, डाइट समय पे कौन से समय पे खाना है वो बताएंगे, आपको लंघन चिकित्सा करेंगे, वमन करेंगे, उससे आपकी डाइट अम्लपित्त क्यों ठीक नहीं होगी? जरूर ठीक होगी।
ओके, तो आपको अगर Acidity है भी और Acidity से रिलेटेड बहुत सारे सिम्टम्स भी है तो भी, चाहे वो आपको नॉर्मल बाल झड़ना हो या फिर आपको इनफर्टिलिटी जैसी तकलीफ़ हो रही हो, आयुर्वेद में पहले कहा गया है, जैसे कि हमने सर से लगभग दो घंटे के ऊपर बात की है कि आप पहले हेतुओं को, कारणों को बंद कीजिए, इसके बाद पंचकर्म के द्वारा आप शरीर की क्लीनिंग कराइए, वो भी डॉक्टर के अंडर में, और फिर इसके बाद अगर आप प्रॉपर डाइट, मेडिसिन और लाइफस्टाइल फॉलो करते हैं तो Acidity परफेक्टली हंड्रेड परसेंट ठीक होने वाली बीमारी है। सर जाते जाते एक दो और लास्ट सवाल, जैसे सबसे पहले आ, कई लोग बोलेंगे कि ठीक है Acidity जो जिनको बीमारी उनके लिए तो आपने बहुत कुछ बताया, जिन्हें Acidity है नहीं और वो चाहते हैं कि उनको भविष्य में ये बीमारी और इसके कॉम्प्लिकेशंस ना हो, वो क्या करें?
दो चीज़ों पे ध्यान रखें, एक अपना अग्नि यानी कि अपना भोजन पचाने की क्षमता अच्छी है, इसके ऊपर ज़रूर ध्यान दें, अच्छी रहे। दूसरी चीज़ है वासंतिक वमन, यानी कि वसंत ऋतु में, हाँ, जब ठंडी कम हो जाती है और आगे का ग्रीष्म ऋतु यानी वो गर्मी शुरू होती है, उसके बीच वाला जो सीजन है फरवरी मार्च के आसपास, तब आप वमन करवा लीजिए।
फरवरी मार्च के आसपास,
ये स्वस्थ व्यक्तियों के लिए, यानी कि जिनको कुछ भी तरह की बीमारियां अब नहीं है, अगर और वो बीमारियों से बचना चाहते हैं, अगर आप आम्लपित्त से बचना चाहते हो, अम्लपित्त भविष्य में ना हो ऐसा अगर आप चाहते हो, तो आप वसंत ऋतु में वमन कीजिए और अग्नि पे ध्यान रखिए। बस दो चीज़ें कीजिए।
सर और एक कहावत है, सौ सोनार की एक लोहार की, तो कोई एक गोल्डन एडवाइस जो आप बोलेंगे कि Acidity वालों को या जिनको कभी Acidity ना हो, ऐसे भी जो लोग चाहते हो, तो कोई एक गोल्डन एडवाइस जो आप बोलना चाहे जाते जाते।
ये बात आपने ऐसे कही कि सही वक्त पे एक टाका अगर लगाया जाए तो बेवक्त के सौ टाकों से भी बढ़कर होता है। <laughs> ये ऐसी वाली बात है। तो एक ही बताता हूँ, आयुर्वेद में कहा है कि पशुवत यो भुगते भुगते यो न रहा, यानी कि जो पशु के समान खाता है उसको अजीर्ण होता है और उसको बड़ी बड़ी बीमारियां होती है। ये तो आप पशुओं को खाते वक्त देखिए, उनके जैसा मत खाइए। आप एक पशुओं से बढ़ के उन्नत हुए ऐसे मानव प्राणी हो, आप मानव प्राणी के जैसे रहिए और खाइए, और इसी से आपको बीमारियां नहीं होगी। धन्यवाद।
ओके, धन्यवाद। तो ये हमारा फर्स्ट पॉडकास्ट था जिसमें हमने Acidity के बारे में, जैसे कि मैंने शुरू में कहा था कि अगर कोई इस बीमारी के बारे में सबसे बेस्ट बता सकता है तो मेरी जानकारी में जो सर थे मैंने उनको बुलाया। उम्मीद है कि आप लोग को बहुत कुछ सीखने मिला होगा। इसके बाद भी अगर आपके Acidity रिलेटेड कुछ डाउट्स रह गए हैं, आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। हम सर को अगली बार ज़रूर बुलाएंगे और बाकी बचे हुए जो भी डाउट्स हैं वो क्लियर करके लेंगे। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए स्वस्थ रहें, मस्त रहें।